Shashi Singh social media platform Quora पर लिखते हैं कि मैं भी रांची स्थित बीआईटी मेसरा से पढ़ा हूं, वहीं जहां का छात्र अभिषेक मिश्रा भी था। अब वो इस दुनिया में नहीं है। उसका अपराध, वो और लालू यादव की बेटी रागिनी एक दूसरे से प्यार करते थे। अर्चना और उपासना एक्सप्रेस की बात करने वाली रोहिणी आचार्य इस पर कुछ नहीं बोलेगी। जो लोग रांची में रहे हैं, वो जमशेदपुर मार्ग पर स्थित दशम वाटरफॉल्स के बारे में जानते हैं। कई वहां घूमे भी होंगे। अभिषेक, रागिनी और इनके दो दोस्त वहां घूमने गए। अचानक से पानी में डूबकर अभिषेक मिश्रा की मौत हो जाती है। लड़का कोई साधारण परिवार से नहीं था। पिता सुभाष मिश्रा दिल्ली स्थित राम मनोहर लोहिया आरएमएल अस्पताल में मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी थे। भाजपा नेताओं के मित्र थे। मात्र पंद्रह मिनट तक ऑटोप्सी चली और डॉक्टरों ने कह दिया कि ये दुर्घटना है। अभिषेक के चेहरे पर एक गहरे कट का निशान था। ऊपर का एक दांत टूटा हुआ था। उनके दाहिने पांव पर जख्म था। पीछे से खोपड़ी भी फ्रैक्चर्ड थी। लेकिन नहीं, ये तो डूबने की दुर्घटना से हुई मौत थी। रागिनी वहां मौजूद थी, लेकिन कभी कुछ नहीं कहा इस पर। महाभ्रष्टाचारी मधु कोड़ा 2006 में झारखंड के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। उनकी सरकार को लालू यादव की आरजेडी का समर्थन था। खुद लालू यादव केंद्र में रेल मंत्री थे। रागिनी अभिषेक के साथ जो दो दोस्त भरत और विशाल थे, उन्हें मौके पर से सीधे मुख्यमंत्री आवास ले जाया गया। वहां से दोनों कहां गायब हुए, किसी को पता नहीं चला। तीन दिनों बाद जब वो सामने आए तो उन्होंने बताया कि अभिषेक मिश्रा और रागिनी यादव शादी की योजना बना रहे थे। दोनों परिवारों को इनकी दोस्ती के बारे में पता था। रागिनी कई बार अभिषेक के माता पिता से मिल चुकी थी। कई बार उनके घर भी गई। जब डॉ मिश्रा अपने परिवार के साथ रांची पहुंचे तो राजद नेताओं ने उन लोगों को घेरे रखा। आज रागिनी यादव मजे में है। ससुर जितेंद्र यादव और पति राहुल यादव सपा के नेता हैं। जमीन के बदले नौकरी का जो रेलवे घोटाला है, इसमें दिल्ली की न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी में 150 करोड़ के मकान प्लॉट सिर्फ चार लाख में लालू परिवार ने खरीद ली। एबी एक्सपोर्ट्स नामक इस कंपनी के अधिकतर शेयर तेजस्वी यादव के नाम है, जबकि रागिनी यादव कंपनी में डायरेक्टर हैं। ईडी उनसे पूछताछ भी कर चुकी है।